तो दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि हमारा जो कंट्रोल वाल है वो लीक है तो किस तरह के से हम उसको चेक करें तो अभी हमने इसके पीछे हाइडोलिक पे टेक्टर को टोक टेक्टर का मुह तोक रखा है तो उससे में जल्दी पता बढ़ जाएगा कि हमारे कंट्रोल व वाल है उसमें से ओईल गिर रहा है तो जैसे जैसे ओईल गिरेगा वैसे वैसे हमारी हाइडोलिक नीचे आ जाएगी जब आपके टेक्टर में कट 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 करके आवाज आती है और हाइडोलिक डाउन होती है तो इस तरीके से यहां से ओईल लीक होता है मैंने आपके लिए यह वीडियो बनाया है बहुत ही अच्छी तरीके से हमने वीडियो बनाने की कोशिच किये अगर आपको अमारे वीडियो अच्छा लगे तो इसको ज्यादा से ज्यादा लाइक करें तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें से बून-बून ओइल गिर रहा रिलीफ वाल भी चेक कर सकते हैं इस तरीके से अगर रिलीफ वाल भी लीड तो आम हम estado University pvoll को होता है तो जल्दी Ideal Link Dawn हो जाती है इसमें जैंति को देर से वेसिसे कोई दिक्कत भी नहीं jede अगर आप चाहो तो टेक्टर चला सकते हो पर अगर आप कंट्रोल वाल को चेक करना चाहो तो यह इस तरीके से कर सकते हो अभी मैंने मोबाइल को ऐसी जाके रख रखा है अगर वह पिसल जाएगा तो डाइट ओईल में जाएगा तो मैंने बहुत ही मेनस से आप लोगों के लिए वीडियो बनाई है अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो इसको ज्यादा से ज्यादा लाइक करें शेर करे है अगरा तो दोस्तों आप देख सकते है अब आपको पीछे जाके दिखाएंगे कि हमने इसको को कितोक है या नहीं है तो जैसे हम आप देख सकते हैं इसकी हाइट्वूलिग पर आमने एक टेक्टर को टेक्टर का मुंह मुन ऐसको टोक तो रखाये इसके टाइर फिरी है इस्के आप देख सकते हैं यह जितना ज्यादा पीछे वज़न रहेगा उतना जलदी हमें इसका पता पड़ जाएगा कंट्रोल वाल लिक तो वज़न ज्यादा छिये बाकि रिलीफ वाल लेक तो हल्के वज़न में भी पता पड़ जाता यह पर बागी कंट्रोल वाल लीक के लिए अब हम इसको आपको स्टाट करके चेक कराएंगे तो अभी आप देखना हल किसी हाईडोलिक उपर होगी तो जैसे हम हमने इसको स्टाट किया तो इसको हाईडोलिक उपर होगी हल किसी